देवों के भी देव है त्रिदेव, ब्रह्मा विष्णु महेश। ब्रह्मा जी को सृष्टि का रचयिता कहा गया है, विष्णु जी को पालनहार कहते हैं और महादेव इस सृष्टि के संहारक हैं। तो अब कई लोगों के मन में यह प्रश्न उठा होगा कि त्रिदेव की आखिर उत्पत्ति कैसे हुई और त्रिदेव में से सबसे शक्तिशाली कौन है। अगर आप भी यह जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में अंत तक बने रहें। और आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा कि प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें और वीडियो बनाने में हमारा हौसला बढ़ाएं, ताकि हम ऐसे ही इतिहास की नई नई रहस्यमय जानकारियां आप तक पहुंचा सकें। तो चलिए जानते हैं कि ब्रह्मा विष्णु और महेश में कौन है सबसे अधिक शक्तिशाली। इस कहानी में तीन प्रकार से कहानी मिलती है। पहले है shivpuran में से, दूसरी है भागवत गीता में से और तीसरी है सप्त ऋषियों में। पहले जानते हैं shivpuran के अनुसार एक बार ब्रह्मा और विष्णु में विवाद हुआ कि दोनों में सबसे बड़ा कौन है। इन दोनों में युद्ध की नौबत आ गई। तभी इन दोनों के बीच में अचानक से एक अग्नि स्तंभ प्रकट हो गया और उस स्तंभ से आवाज आई कि जो भी इस स्तंभ के ऊपर का आकार और नीचे का हिस्सा पता कर लेगा वह होगा तुम लोगों में सबसे बड़ा। उसके बाद भगवान विष्णु स्तंभ के नीचे हिस्से की तरफ उसका पता लगाने के लिए बढ़ते हैं और वहीं ब्रह्मा जी ऊपर की ओर उसका पता लगाने के लिए बढ़ते हैं। दोनों में से किसी को भी इसका अंत नहीं मिला और भगवान विष्णु ने तो अपनी हार मान ली, लेकिन ब्रह्मा जी ने कहा कि उन्हें इस स्तंभ का अंत मिल गया है। लेकिन ब्रह्मा जी की यह बात असत्य थी। ब्रह्मा जी की असत्य बोलते ही उस अग्नि स्तंभ से भगवान शिव प्रकट हुए और ब्रह्मा जी के पांच मुख में से एक मुख को नष्ट कर दिया और उन्हें श्राप दिया कि उन्हीं की बनाई हुई सृष्टि में उनकी कोई पूजा नहीं करेगा और भगवान विष्णु को अपने समान पूजे जाने का वरदान दिया। और यह कथा shivpuran की है और shivpuran के मुताबिक भगवान शिव सबसे बड़े हैं। अब बात करते हैं भागवत गीता की। जब एक बार सप्त ऋषियों में चर्चा हो रही थी ब्रह्मा विष्णु और महेश में सबसे बड़ा कौन है, इसीलिए उन्होंने त्रिदेवों की परीक्षा लेने की सोची। इसके बाद भृगु ऋषि से परीक्षा लेने के लिए कहा और ऋषि भृगु सबसे पहले ब्रह्मा जी के पास गए और उनका अपमान किया। इसके बाद ब्रह्मा जी को बहुत क्रोध हुआ।
इसके बाद वह भृगु ऋषि भगवान शिव के पास गए और उनका भी अपमान किया और बाद में ऋषिवर बैकुंठ में भगवान विष्णु के पास गए। उस समय भगवान विष्णु शेषनाग की सैया पर विश्राम कर रहे थे। तब भृगु ऋषि ने भगवान विष्णु की छाती पर लात मारी। भृगु ऋषि के ऐसा करने पर भी भगवान विष्णु को जरा भी क्रोध नहीं आया और उन्होंने भृगु ऋषि के पैर पकड़ लिए और उनसे कहा कि कहीं आपके पैर में कोई चोट तो नहीं आई, क्योंकि मेरी छाती का भाग बहुत ही कठोर है, इसीलिए आपके पैर में चोट लग सकती है। भगवान विष्णु की यह बात सुनकर भृगु ऋषि ने भगवान विष्णु से क्षमा मांगी और फिर ऋषियों ने यह तय किया कि त्रिदेवों में से भगवान विष्णु ही श्रेष्ठ हैं। इन कथाओं की माने तो मनुष्य अगर अपनी संपूर्ण बुद्धि लगाकर भी सोचे फिर भी त्रिदेव की तुलना नहीं कर पाएंगे। shivpuran और vishnu puran में इन तीनों को श्रेष्ठ बताया गया है और ऐसी कोई जानकारी नहीं है कि इनमें से श्रेष्ठ कौन है। अब बात करते हैं तीसरे की। इसके अनुसार ब्रह्मा जी, विष्णु जी और शिव जी एक साथ बैठे थे। तभी भगवान शिव ने सोचा कि अगर मैं विनाशक हूँ तो अपनी शक्तियों से किसी का भी विनाश कर सकता हूँ, क्या मैं ब्रह्मा जी और विष्णु जी का भी विनाश कर सकता हूँ? शिव जी के इस विचार से भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी मुस्कुराए और कहा, क्यों ना आप अपनी शक्तियों का इस्तेमाल मुझ पर करें और मैं भी यह जानना चाहता हूँ कि आपकी शक्तियाँ मुझ पर क्या असर करती हैं। तब शिव जी ने ब्रह्मा जी पर अपनी शक्तियों का उपयोग किया और ब्रह्मा जी वहीं जलकर राख हो गए। तब भगवान शिव चिंतित हो गए कि अब इस सृष्टि का क्या होगा। तभी भगवान शिव जब उस राख को अपनी मुट्ठी में लेने वाले थे, तभी उसमें से आवाज आई कि शिव जी मुझे कुछ नहीं हुआ। ब्रह्मा जी ने बताया कि आपकी शक्ति से मुझसे राख का निर्माण हुआ है और जहाँ निर्माण होता है वहाँ पर मैं होता हूँ। फिर भगवान विष्णु मुस्कुराए और कहा कि मैं इस सृष्टि का संरक्षक हूँ और मैं भी जानना चाहता हूँ कि आपकी शक्ति का असर मुझ पर क्या होता है। फिर भगवान शिव ने अपनी सारी शक्तियों का उपयोग विष्णु जी पर किया। तब फिर वहां पर भी राख का ढेर लग गया और उसमें से आवाज आई कि मैं भी यहीं पर हूँ, कृपा आप अपनी सारी शक्तियों का उपयोग करें। फिर ऐसा करने के बाद वहां से सारी राख का ढेर गायब हो गया और उसमें से एक कण बच गया जिसमें से भगवान विष्णु प्रकट हो गए। तब यह साबित हो गया कि उन्हें यानी कि सृष्टि के संरक्षक को कोई भी नहीं मार सकता। शिव जी ने सोचा कि मैं ब्रह्मा जी और विष्णु जी का विनाश नहीं कर सकता, तो अगर मैं अपने आप का विनाश करूं तो क्या मेरा विनाश हो जाएगा? कि अगर मैं नहीं रहा तो विनाश नहीं होगा और बिना विनाश के रचना नहीं हो सकती, और अगर रचना नहीं होगी तो उसके संरक्षक की कोई जरूरत नहीं होगी। यह सुनकर भगवान विष्णु मन ही मन मुस्कुरा रहे थे और यह समझ रहे थे कि भगवान शिव क्या करने वाले हैं। उसके बाद भगवान शिव ने अपना विनाश कर दिया और राख में बदल गए। जैसा कि वह सोच रहे थे, ब्रह्मा जी और विष्णु जी भी राख में बदल गए, जिसके चलते अंधकार छा गया और वहां पर राख के ढेर के अलावा कुछ भी नहीं था। तब राख से आवाज आई, यहाँ पर राख का निर्माण हुआ है और जहाँ निर्माण होता है वहाँ पर मैं होता हूँ। और उस राख से ब्रह्मा जी प्रकट हुए और उसके बाद विष्णु जी और अंत में शिव जी प्रकट हुए। और जहाँ पर रचना होती है वहाँ पर सबसे पहले सुरक्षा आती है और फिर विनाश। इस घटना से शिव जी ने जाना कि त्रिदेवों का विनाश असंभव है और इस घटना की स्मृति के लिए भगवान शिव ने राख को अपने शरीर पर लगा लिया और तब से ही उन्हें शिव भस्म भी कहा जाने लगा। इस कथा से हमने जाना है कि त्रिदेवों की आपस में तुलना करना व्यर्थ है और हमें उनकी भक्ति करना चाहिए, क्योंकि जहाँ पर रचना होगी वहाँ पर ब्रह्मा जी होंगे और उस रचना के संरक्षक के लिए भगवान विष्णु होंगे। और अगर रचना होगी तो उसका विनाश भी जरूरी है, क्योंकि विनाश के बिना पुनः रचना नहीं की जा सकती। इसीलिए तीनों देवों की आवश्यकता है इस संसार को चलाने के लिए। इसीलिए त्रिदेवों में कोई छोटा बड़ा नहीं है।